और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन को दबाने से हमारे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करेंगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं KMASS news. इस समय हम बलिया जिला के ग्राम सभा सहबाजपुर में हैं और वैसे हम आए हैं कि बाबा साहेब के जीवनी के बारे में यहाँ के कुछ लोगों से जानें कि ये लोग बाबा साहेब के बारे में कितना जानते हैं। तो एक समाजसेवी व्यक्ति हैं और आइए हम इनसे रूबरू कराते हैं। जी, आप अपना नाम और परिचय बताइए।
मेरा नाम शिवशंकर है और मैं शिवशंकर राजभर और मैं जी
शिवशंकर राजभर। हमारे साथ समाजसेवी शिवशंकर राजभर जी हैं और इनसे हम जानना चाहेंगे कि ये बाबा साहेब को जानते हैं या नहीं जानते हैं।
जी जानते हैं।
तो जानते हैं तो हम ये जानना चाहेंगे कि उनके जीवनी के बारे में आप दो शब्द हमारे ऑडियंस को बताइए।
बाबा डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर जी मध्य प्रदेश के इंदौर के नज़दीक में माहू गांव में जन्म लिए थे और उन्होंने अपने जीवन में वो बहुत समाज सेवक थे और अपने जीवन में बहुत संघर्ष किए और उनके समय में बहुत शिक्षा का अभाव था, छुआछूत का भेदभाव था, ऊंच नीच का भेदभाव था, इसलिए छोटे बिरादरियों को, वो दलित समाज से थे और ऐसे व्यक्तियों को पढ़ने का कोई स्कूल में अधिकार नहीं था, इसलिए उन्होंने
हाँ, आप जानते हैं कि उस समय जो वर्ण व्यवस्था था चरम सीमा पर था और वर्ण व्यवस्था इतना चरम सीमा पर होते हुए चार कैटेगरी था, क्षत्रिय, ब्राह्मण, वैश्य और शूद्र।
शूद्र
तो शूद्रों को कोई शिक्षा दीक्षा लेने का और देने का अधिकार नहीं था।
नहीं था।
लेकिन इस परिस्थिति में बाबा साहेब ने किस कठिनाइयों से गुजरते हुए उन्होंने शिक्षा को ग्रहण किया और उनकी शुरुआती जो शिक्षा है कैसे संघर्षपूर्ण रहा, यदि आप बताना चाहेंगे तो हमारे ऑडियंस को बताइए।
बाबा भीमराव अम्बेडकर साहब के समय में ये शिक्षा का अभाव होने के कारण बहुत संघर्ष करते हुए जहाँ ये हाई कास्ट के लोगों को पढ़ाया जाता था तो उन्हीं के बगल में वो दीवारों से सटकर, खिड़कियों से होकर।
क्या उनको स्कूल के अंदर बैठ के पढ़ने की इजाज़त थी या स्कूल के बाहर?
नहीं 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 सर, नहीं था बैठने का।
स्कूल के अंदर बैठ के नहीं पढ़ पाते थे। और लोग जो थे, मान लीजिए कि पूरा इंडिया, उनको पूरा इंडिया नहीं लेकिन पूरा विश्व जानता है सिंबल ऑफ नॉलेज, ज्ञान का प्रतीक बाबा साहेब डॉक्टर BR Ambedkar.
जी जी जी।
तो ये उपाधि उनको क्यों दिया गया?
इसलिए दिया गया कि वो दलितों जो छुआछूत का भेदभाव था उसको वो तोड़ना चाहते थे और संघर्ष करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने जाकर उनके पिताजी उस समय सूबेदार थे, निम्न वर्ग के वो एक अधिकारी थे और उनको पढ़ने के लिखने का कोई कुछ उनसे मदद मिला, कुछ बाबा।